जिंदगी में अपनी तुलना किसी से मत कीजिए, जैसे चांद और सूरज की तुलना नहीं की जा सकती, क्योंकि दोनों ही अपने अपने वक्त पर चमकते हैं। परिस्थितियां जब विपरीत होती है तब प्रभाव और पैसा नहीं, स्वभाव और संबंध काम आते हैं। नमस्कार, मैं हूं kamal shrimali, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और वार्षिक राशिफल 2022 के इस विशेष एपिसोड में। यह एपिसोड कन्या राशि के लिए है और यह राशिफल आपकी राशि, नाम राशि अर्थात मून साइन पर आधारित है। इस वार्षिक राशिफल को दो भागों में बांटा जा सकता है, एक अप्रैल माह तक और एक अप्रैल माह से बाद में, क्योंकि अप्रैल माह में तीन मेजर प्लैनेट्स चेंज होने वाले हैं। 12 अप्रैल को राहु चेंज हो जाएंगे, एक दिन के बाद में 13 अप्रैल 2022 को बृहस्पति चेंज हो जाएंगे और 29 अप्रैल 2022 को शनि महाराज चेंज हो जाएंगे। तो ऐसी स्थिति में इन तीनों ग्रहों का राशि परिवर्तन आपकी राशि पर बहुत ज़्यादा इंपैक्ट डालेगा, बहुत ज़्यादा। और ये दोनों ही ग्रह शनि और बृहस्पति वक्री भी होंगे और मार्गी भी होंगे, इसका भी फल इस राशिफल पर पड़ेगा। वो मैं आपको विस्तार से इस राशिफल में जब भी बात आएगी इन ग्रहों की, उसमें मैं आपको जरूर बतलाऊंगा। हर वार्षिक राशिफल के विशेष एपिसोड में बहुत सारे सेक्टर्स पर विश्लेषण करते हैं। उसमें सबसे पहले आपकी इनकम और इन्वेस्टमेंट, परिवार का सुख, शिक्षा और संतान का सुख, स्वास्थ्य और शत्रुओं के बारे में, दाम्पत्य सुख, गृह सुख और साथ ही साथ उन लोगों के बारे में भी जिनके कोई प्रेम प्रसंग चल रहे हैं, रिलेशनशिप में गहरी मित्रता है। और फिर विशेष रूप से विश्लेषण करूंगा आपके जॉब, प्रोफेशन, कैरियर या बिजनेस का। तो आइए अब आरंभ करते हैं वार्षिक राशिफल 2022 आप कन्या राशि के लिए। और सबसे पहले मैं बात कर रहा हूं आपकी इनकम और आपके इन्वेस्टमेंट पर। 2022 के स्टार्टिंग में आप कुछ संघर्ष के साथ में वर्ष का आरंभ देखेंगे, क्योंकि शनि की शत्रु भाव पर दृष्टि होगी, इलेवेंथ हाउस पर दृष्टि होगी, तो ऐसी स्थिति में बहुत हाथ पैर मारने पर ही संतुष्टि मिल पाएगी या आपकी इनकम जनरेट हो पाएगी। लेकिन ज्यों ही 13 अप्रैल 2022 आपकी लाइफ में एंटर होगी, आपकी लाइफ में इंप्रूवमेंट आने लग जाएगा, क्योंकि बृहस्पति राशि से सप्तम भाव में आ जाएंगे, जो कि एक प्रकार से आपके जीवन में इनकम, आपके खुद के शरीर का सुख और आपका सर्कल, आपका पराक्रम, आपकी नेम फेम, आपकी गुडविल, इन सबको बढ़ाएगा। और इन सब का फायदा आपके लाइफ के स्टाइल पर, आपके स्टेटस पर, आपकी इनकम पर, यश पर या कॉन्फिडेंस पर पड़ेगा। राहु का राशि परिवर्तन भी जहां तक आपके इन्वेस्टमेंट पर और सुख भाव पर भी असर डालेगा। लेकिन जहां तक इनकम का, गेन का, प्रॉफिट का प्रश्न है, बृहस्पति सबसे ज्यादा प्रभाव डालेंगे, क्योंकि बृहस्पति सुख भाव के और साथ ही साथ साझेदारी के व्यवसाय के भी स्वामी हैं। इन सभी के कारण आप में से जो भी लोग फाइनेंस का काम करते हैं, फाइनेंशियल ब्रोकरेज का काम करते हैं, उन सभी के लिए स्थितियां बहुत अच्छी है, सुखद है। तो जो लोग फाइनेंस ब्रोकरेज के साथ में ब्याज बट्टे, डिस्काउंट का या फिर गिरवी रखने का काम करते हैं, एजुकेशन सेक्टर का काम करते हैं, राजनीति के क्षेत्र में है, या बेकरी, कन्फेशनरी या यूटेंसिल से संबंधित कामकाज करते हैं, उन लोगों के लिए भी 2022 13 अप्रैल से बहुत ज़्यादा सुखद है, लाभदायक है। यहाँ पर आमदनी आपकी ज़्यादा होगी और खर्च कम होगा, लेकिन यहाँ पर 12 अप्रैल तक या 13 अप्रैल तक आप ये देखेंगे कि यहाँ पर इनकम कम हो रही है लेकिन खर्च ज़्यादा हो रहे हैं, और वो खर्च भी शुभ कार्यों के लिए होंगे। हो सकता है घर में कोई मांगलिक कार्य हो जाए, हो सकता है आपकी छोटे भाई बहन या आपकी अपनी संतान का विवाह फिक्स हो जाए, उस पर आपको पैसा खर्च करना पड़े, ऐसी स्थितियां आ सकती है। लेकिन इनकम के मामले में आप संतुष्ट होंगे अप्रैल माह से, इसमें कोई शक नहीं है। वो लोग जो टूर्स एंड ट्रैवलिंग या टूरिज्म से संबंधित लिक्विड का काम करते हैं या फिर वो लोग जो कांच के सामान का काम करते हैं, उन लोगों के लिए भी 2022 बहुत ज़्यादा सुखद है। सेकेंड क्वार्टर, थर्ड क्वार्टर और फोर्थ क्वार्टर आपकी लाइफ के बेहतरीन रहने वाले हैं, इसमें कोई संशय नहीं है। और इसके साथ में साथ में मैं और जोड़ना चाहता हूं कि वो लोग जो म्यूजिक, कागज, कपड़ा, printing, textile, dyeing and painting, या फिर वो लोग जो टेलीकॉम सेक्टर से संबंधित काम करते हैं, कोई उनको स्टैंड अप आर्टिस्ट हैं या क्रिएटिव लोग हैं, पत्रकार बंधु हैं, यूट्यूबर्स हैं, एंकर हैं, उन सब लोगों के लिए भी 2022 बेहतरीन है, सक्सेसफुल है। आइए अब बात करते हैं इन्वेस्टमेंट के बारे में। राशि से सेकंड हाउस से इसका विचार किया जाता है, विश्लेषण किया जाता है। बृहस्पति की सुखद दृष्टि, बृहस्पति की लाभदायक दृष्टि इन्वेस्टमेंट भाव पर है, तो शनि की उच्च की दृष्टि भी है। तो ऐसी स्थिति में आप 12 अप्रैल 2022 तक या 29 अप्रैल 2022 तक दोनों ही स्थितियों में आपके लिए लाभदायक स्थिति बनी हुई है इन्वेस्टमेंट पर। तो इस सिचुएशन में यदि आप कमोडिटी के थ्रू इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो आप हल्दी में, केसर में, दालों में, गोल्ड में या क्रूड ऑयल में, स्टील में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। और जो लोग शेयर मार्केट के थ्रू, स्क्रिप्ट के थ्रू इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, उन लोगों को मेटल्स, मेडिसिन या केमिकल्स, ऑटोमोबाइल सेक्टर की कंपनियां, फाइनेंस की कंपनियां, कंसल्टेंसी की कंपनियां, या फिर वो लोग जो जेम्स एंड ज्वेलरी से संबंधित, गोल्ड से संबंधित ऑर्नामेंट्स बेचते हैं, वो कंपनियां, वो स्क्रिप्ट मिल जाए, उस पर इन्वेस्टमेंट करना बेहतरीन रहेगा। जमीन जायदाद पर भी इन्वेस्टमेंट करना सुखद रहेगा, क्योंकि यहाँ पर स्थितियां आपके लिए सौम्य बनी हुई है। आइए अब बात करें परिवार के सुख का। राशि से फोर्थ हाउस से इसका विचार किया जाता है। 12 अप्रैल 2022 तक जब तक राहु राशि से एट्थ हाउस में नहीं आते हैं, वहां तक स्थितियां आपके लिए सुखद है, सौम्य है। जो ही राहु मारक भाव में आ जाएंगे, राहु की दृष्टि सुख भाव पर पड़ेगी और ऐसी स्थिति में बृहस्पति की राशि पर राहु की दृष्टि के कारण परिवार में साजिशों का जन्म होगा। परिवार का हर सदस्य अपना अपना दिमाग काम में चलाएगा, अपने अपने मंतव्य को, अपने स्वार्थों को सिद्ध करने के लिए एक दूसरे को लड़ाएगा, भिड़ाएगा और अपना स्वार्थ सिद्ध कर देगा। तो ऐसी स्थिति में जब आपका समय ठीक नहीं है तो अब आपको एक प्रकार से विरोधाभास का सामना करना पड़ेगा। आप जो भी बोलेंगे उस चीज को कोई न कोई व्यक्ति काट देगा और आपको आगे बढ़ने के मार्ग में कांटे डाल देगा।
सुखद स्थितियां नहीं रहेंगी, वो आपको विशेषकर ध्यान रखना पड़ेगा। लेकिन इसमें एक स्थिति बहुत अच्छी है कि स्थिति आपके नियंत्रण में रहेगी, स्थिति आपसे छूटेगी नहीं। और 10 अगस्त 2022 से जो ही मंगल वृषभ राशि में आ जाएंगे, ऐसी स्थिति में मंगल की जमीन जायदाद के भाव पर, सुख भाव पर दृष्टिपात रहेगा और वो दृष्टिपात काफी लंबे समय तक रहेगा। 2022 में ही लगभग 4 माह तक रहेगा और 13 मार्च 2023 तक मंगल अधिकतर समय वृषभ राशि पर रहेंगे, तो आपके लिए लाभदायक स्थिति रहेगी। पराक्रम में वृद्धि भी, जमीन जायदाद में इंप्रूवमेंट भी और जमीन जायदाद से संबंधित कोई भी वाद विवाद है वो भी हल हो जाएंगे। और आप यदि कोई जमीन जायदाद में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो भी ये समय काल आपके लिए सुखद रहने वाला है। आइए अब बात करें शिक्षा की, संतान सुख की। राशि से फिफ्थ हाउस से इसका विचार किया जाता है। 2022 में शिक्षा के तौर पर, शिक्षा के क्षेत्र में आपकी स्थिति संतोषजनक है। आप जितनी मेहनत करेंगे उसका फल आपको मिलेगा। और शनि 29 अप्रैल 2022 से राशि से सिक्स्थ हाउस में चले जाएंगे, जो कि शनि के लिए बहुत ज़्यादा सुखद स्थिति होगी, क्योंकि वहां जाकर के शनि सबसे ज़्यादा प्रभावशाली स्थिति में आ जाते हैं। और शनि अपनी मूल त्रिकोण राशि में भी होंगे और राशि से सिक्स्थ हाउस में भी होंगे। तो ऐसी स्थिति में 29 अप्रैल से 12 जुलाई के बीच में यदि आपके कोई एग्जाम होते हैं, इंटरव्यू होते हैं, डिबेट में हिस्सा लेते हैं, उसमें एक प्रकार से जबरदस्त योग या प्रबल सफलता के योग उपस्थित हो जाएंगे। वो लोग जो कोई न कोई एप्लीकेशन से मेडिकल जो ट्रीटमेंट से संतान चाहते हैं, उनके लिए भी 29 अप्रैल से 12 जुलाई तक का समय सुखद है और यों भी 2022 संतान प्राप्ति के लिए सुखद बना हुआ है। तो यहाँ पर आपके परिवार को आगे बढ़ाने की जो प्लानिंग है वो सफलता देगी। लेकिन हम बात कर रहे थे शिक्षा की, तो यहाँ पर शिक्षा के लिए स्थितियां बहुत बेहतरीन है, लेकिन इसमें कुछ फील्ड आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छे बने हुए हैं। सबसे पहले वो लोग जो जो कॉमर्स लाइन के स्टूडेंट्स हैं, म्यूजिक के स्टूडेंट्स हैं, या टेलीकॉम के स्टूडेंट्स हैं, मास मीडिया के स्टूडेंट्स हैं, उन लोगों के लिए स्थितियां बेहतरीन बनी हुई है। और स्पेशली जो लोग टेलीकॉम सेक्टर के वाईफाई से संबंधित कोई भी स्टडीज़ कर रहे हैं, स्पेशलाइजेशन कोर्स कर रहे हैं, वो बहुत ही ज़्यादा आगे बढ़ेंगे, ग्रास्पिंग बढ़ेगी, नॉलेज बढ़ेगी। मार्केटिंग के स्टूडेंट्स, IT sector के स्टूडेंट, सॉफ्टवेयर के स्टूडेंट्स, ये सभी 2022 में सफलता के अंदर झंडे गाड़ेंगे। सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल स्थिति रहेगी। और वो लोग जो टेक्निकल लाइन में हैं, चाहे मेडिकल या नॉन मेडिकल, चाहे वो केमिकल इंजीनियरिंग हो, मैकेनिकल इंजीनियरिंग हो, एविएशन से संबंधित हो, या वो लोग जो एस्ट्रोनॉमिकल से संबंधित कोई स्टडीज़ कर रहे हैं, नासा से संबंधित कोई प्रोजेक्ट में हिस्सा लेना चाहते हैं या उनका सपना है, रिसर्च के स्कॉलर्स हैं, उन लोगों के लिए शनि से संबंधित जो भी फील्ड है, मेडिकल या नॉन मेडिकल, सारे सेक्टर्स इसमें आएंगे। उसमें स्टडी करने वाले स्टूडेंट्स के लिए 2022 बहुत ज़्यादा सुखद है, क्योंकि शनि 2022 में मकर राशि और कुंभ राशि में ही रहने वाले हैं। और यदि आगे की बात करें तो 29 मार्च 2025 तक स्थितियां सुखद बनी रहेगी।
आइए अब बात करें संतान सुख की। तो संतान सुख के बारे में जैसा कि मैंने बतलाया, वो लोग जो संतान चाहते हैं उनके लिए स्थितियां सुखद है, और जो मेडिकल ट्रीटमेंट के थ्रू संतान चाहते हैं उनके लिए 29 अप्रैल से लगा करके 12 जुलाई तक का समय बेहतरीन है। वो लोग जो इस एज से ऊपर पहुंच चुके हैं, संतान उनकी बड़ी हो चुकी है, तो उनको संतान से संतान का सुख मिलेगा, अर्थात उनको ग्रैंड जो चिल्ड्रंस है उनका सुख मिलेगा, उनका सुख मिलने वाला है, ऐसी सूचना भी मिल जाएगी। संतान जिनकी नौकरी नहीं है उनको नौकरी मिलेगी, अर्थात आपकी संतान अर्निंग में वापस आ जाएगी, सक्सेसफुल स्थिति में आ जाएगी। इसलिए आपको संतान के प्रति संतोष, सुखद एहसास जन्म लेगा। आपको एक प्रकार से प्रसन्नता का एहसास होगा कि वो अपने कार्य में, वो अपने जीवन में गंभीरता से आगे बढ़ रहे हैं। ये सुखद एहसास आपको गौरवान्वित करेगा। आइए अब बात करें आपके स्वास्थ्य की, आपके शत्रुओं की। राशि से सिक्स्थ हाउस से इसका विचार किया जाता है। तो ऐसी स्थिति में जब बृहस्पति रोग भाव में है, यहां पर बृहस्पति पीड़ित कहलाएंगे। वो लोग जो डायबिटिक हैं, जो ओबेसिटी के मरीज हैं, इम्यून सिस्टम जिनका कमजोर है वो मरीज हैं, उन लोगों के लिए यहाँ पर स्थितियां सुखद नहीं है। उनको अपने स्वास्थ्य पर ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा या वो लोग ज़्यादा पीड़ित रहेंगे। इसके अलावा skin problem, throat infection, lung से संबंधित प्रॉब्लम ये आपको परेशान करेगी। एलर्जी इन्फेक्शन आपको 12 अप्रैल तक ज़्यादा परेशान करेंगे, या ये बोल सकते हैं 29 अप्रैल से आपको राहत मिलने के योग हैं। 12 अप्रैल के बाद में 13 अप्रैल से बृहस्पति जब सुखद स्थिति में आ जाएंगे तब आपके लिए स्ट्रेंथ बन जाएगी, सेफ साइड आ जाएगी। 29 अप्रैल से काफ़ी ज़्यादा राहत मिलेगी। शत्रुओं की बात की जाए तो वो लोग जो कर्ज लेकर के भूल गए हैं वापस देना, या जिन लोगों ने फ्रेंड सर्कल से या परिवार वालों से ही कर्जा लिया है तो वो लोग ज़्यादा सीरियस नहीं होते। तो ऐसी स्थिति में अब आपके लिए विपदा की घड़ी आ चुकी है। आपको वो लोन, वो कर्ज, वो पैसा वापस चुकाना पड़ेगा। इसके लिए जितनी जल्दी हो अपनी इज्जत बचा करके वो पैसा लौटाइए, ताकि आपकी भी ख्याति को कोई नुकसान नहीं हो। और लेन देन में जो भी वाद विवाद है उसको जितनी जल्दी हो उतनी जल्दी सॉर्ट आउट कीजिए। और जिन लोगों ने बैंक से लोन लिया है और वो बैंक वालों को ही चक्कर कटा रहे हैं या उनको ही वो एक प्रकार टाल मटोल कर रहे हैं, तो स्थितियां आपके लिए नेगेटिव होने वाली है। कोई उनको कोर्ट केस या कुर्की या फिर कोई और प्रॉब्लम आपके दरवाजे पर आने वाली है, ये ध्यान रखिएगा। आइए अब बात करें दाम्पत्य सुख की, गृहस्थ सुख की, साथ ही साथ उन लोगों की जिनकी कोई गहरी मित्रता चल रही है। लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे दाम्पत्य सुख की। राशि से सप्तम भाव से इसका विचार किया जाता है, विश्लेषण किया जाता है। सप्तम भाव का स्वामी बृहस्पति है, जो कि 13 अप्रैल 2022 को स्वराशि में आ जाएंगे, राशि से सप्तम भाव में आ जाएंगे, अर्थात शुभ स्थिति में आ जाएंगे। ये आपके लिए बहुत बड़ी राहत है। जो लोग अविवाहित हैं उनका विवाह फिक्स हो सकता है। जिनके दाम्पत्य सुख में कोई प्रॉब्लम है, गलतफहमियां बनी हुई है, आपसी सामंजस्य बिगड़ा हुआ है, उनकी स्थितियां बहुत अच्छी होने वाली है। वापस आपके रिश्ते मधुर हो जाएंगे, एडजस्टमेंट बैठ जाएगा, ट्यूनिंग बहुत फाइन हो जाएगी, या ये बोल सकते हैं कि आपके इमोशंस फुलफिल होने लगेंगे। तो ये स्थितियां बहुत ज़्यादा सुखद है। 13 अप्रैल 2022 से लगा करके 23 अप्रैल 2023 तक निरंतर ये सिचुएशन आपको सपोर्ट करेगी। अब बात करते हैं उन लोगों की जो लोग कोई न कोई गहरी मित्रता में, प्रेम प्रसंगों में, रिलेशनशिप में, उसके लिए राशि से पंचम भाव, शुक्र और सप्तम भाव ये सब जिम्मेदार होते हैं। तो जो ग्रह स्थितियां उसके अकॉर्डिंग आप 12 अप्रैल के बाद में सुरक्षित हैं, सेफ हैं। और जो लोग सिंगल हैं उनको भी कोई न कोई फ्रेंड्स मिलने वाले हैं जिससे आप अपने इमोशन शेयर कर सकें, आप अपने दुख और सुख उनके साथ में बांट सकें। और जो लोग ऑलरेडी कोई न कोई गहरी मित्रता में हैं वो लोग सीरियस होकर के अपने जीवन में आगे बढ़ेंगे, एक दूसरे को भली प्रकार समझेंगे और अपने पेरेंट्स से बात करेंगे, क्योंकि स्थितियां बहुत ज़्यादा सुखद और सौम्य बनने वाली है। आइए अब बात करें आपके जॉब, प्रोफेशन, कैरियर या बिजनेस की। राशि से टेंथ हाउस से इसका विश्लेषण किया जाता है। इस भाव का अधिपति है बुध, जो कि आपकी राशि के अधिपति भी हैं। तो ऐसी स्थिति में बुध आपके लिए राजयोग के कारक हुए। बृहस्पति की सुखद दृष्टि कैरियर भाव पर है। ऐसी स्थिति में राहु 12 अप्रैल 2022 को राशि से एट्थ हाउस में आ जाएंगे। वहां से सिक्स सेंस इंट्यूशन पावर का सपोर्ट आपको मिलेगा। कुछ होने से पहले आपको आभास हो जाएगा, चाहे वो कोई थॉट प्रोसेस हो, कोई सपना आए, विजन आए, आपको आइडिया जरूर लगने वाला है। तो अनहोनी आपके साथ में नहीं होगी, नेगेटिविटी आपके साथ में नहीं होगी। लेकिन 12 अप्रैल तक स्थितियां निरंतर अच्छी बनी हुई है, क्योंकि बृहस्पति की लाभदायक दृष्टि आपके कैरियर भाव पर है। तो ऐसी स्थिति में आपका कामकाज अच्छा चलेगा, जो आप सोचेंगे वो उन्नति और प्रगति आपको दिखाई देगी, मेहनत का फल आपको मिलेगा, ये आसानी से बोला जा सकता है। क्योंकि बृहस्पति गृह सुख, संतान सुख, मेंटल स्ट्रेंथ और फाइनेंस, इन सभी का कारक है। और बृहस्पति की शुभ दृष्टि हमेशा लाभ देती है, क्योंकि बृहस्पति फाइनेंशियल लॉर्ड भी है। तो banking sector, financial sector, financial brokerage, वो सब कुछ बृहस्पति के जिम्मे रहता है। तो ऐसी स्थिति में ये सुखद स्थिति आपको लाभदायक रहेगी। और उसके बाद में भी जब बृहस्पति राशि से सप्तम भाव में आ जाएंगे, लाभ भाव पर बृहस्पति की शुभ दृष्टि रहेगी, राशि भाव पर और पराक्रम भाव पर शुभ दृष्टि रहेगी, तो ऐसी स्थिति में आपका कामकाज तो इससे ज्यादा बेहतरीन हो जाएगा। और राहु के राशि परिवर्तन करने से आप सेफ साइड में ज्यादा आ जाएंगे, तो इन्वेस्टमेंट की स्थितियां आपके लिए लाभदायक ज़्यादा हो जाएगी। तो सब मिलाकर के आपका कैरियर, आपका जॉब, प्रोफेशन में स्थितियां सौम्य है, सुखद है, योग कारक है, आपकी मेहनत का फल आपको मिलेगा। और जो लोग ज़्यादा मेहनत करेंगे उनका रेशियो भी, प्रॉफिट का रेशियो, काम का रेशियो, गेन का रेशियो, एप्रिसिएशन का रेशियो बढ़ जाएगा।
अब ये आपके ऊपर है कि आप इस समय काल का कितना फायदा उठाते हैं, क्योंकि मेहनत के बिना, कर्म के बिना लाभ नहीं मिल सकता। भाग्य भी उस पर आधारित है, कर्म पर। बिना कर्म किए भाग्य का फल भी नहीं मिलेगा। आप जब तक खड्डा नहीं खोदेंगे खजाना कहां से मिलेगा? तो जो खजाना अगर जमीन से 10 फीट के नीचे पड़ा हुआ है तो 10 फीट का खड्डा आपको खोदना पड़ेगा, उतनी मेहनत आपको करनी पड़ेगी, ये हमेशा याद रखिए। तो यहां पर कैरियर की, जॉब की, जो लोग जॉबहीन है, जिन लोगों के पास में नौकरी नहीं है, उन लोगों के लिए भी 2022 नौकरी देने वाला, आपको अर्निंग पर्सन बनाने वाला है। जो लोग जॉब को चेंज करना चाहते हैं उन लोगों के लिए स्थितियां सुखद है। राजनीतिक क्षेत्र वालों के लिए 2022 बहुत ज़्यादा बेटर है, जिन लोगों की कन्या राशि है। और जो प्रोफेशनल लोग हैं, स्पेशली जो सीए हैं या फाइनेंशियल एनालिसिस्ट हैं, उन लोगों के लिए, बैंकिंग सेक्टर वाले लोग हो सकते हैं, या वो लोग जो गिरवी का काम करते हैं, उन लोगों के लिए स्थितियां बहुत ज़्यादा सुखद है। उनके लाभ का वॉल्यूम बढ़ेगा या ये बोल सकते हैं टर्नओवर बढ़ेगा। यहाँ पर स्थितियां बहुत शानदार है। तो वो लोग जो टेलीकॉम सेक्टर, मार्केटिंग, कागज, कपड़ा, प्रिंटिंग, डाइंग और पेंटिंग या टेक्सटाइल से संबंधित कामकाज करते हैं, finance, financial brokerage, bakery, confectionery, utensil से संबंधित या वो गिरवी का काम करते हैं या एजुकेशन सेक्टर से संबंधित काम करते हैं, राजनीति के क्षेत्र में, उन लोगों के लिए 2022 बहुत ज़्यादा लाभदायक है, ये याद रखिएगा। ये था वार्षिक राशिफल 2022 आप कन्या राशि के लिए। ये राशिफल आपकी जन्म कुंडली में से एक ग्रह चंद्रमा को आधार बना करके मैंने बतलाया है। आप अपनी जन्म कुंडली के द्वारा भी 2022 का राशिफल जान सकते हैं कुंडली विश्लेषण के द्वारा। यदि समस्याएं ज्यादा है, यदि भविष्य में झांकना चाहते हैं कि आने वाला समय कैसा है, कोई बहुत बड़ा निर्णय लेना है उसमें दुविधा है, तो ऐसी स्थिति में जन्म कुंडली आपके लिए सहायक हो सकती है, सपोर्टिव हो सकती है सही निर्णय लेने के लिए। जब बात बिजनेस स्टार्ट करने की हो, जब बात कैरियर के लिए कोई महत्वपूर्ण स्थिति हो, विवाह की हो, पेरेंटल प्रॉपर्टी की हो, कोर्ट कचहरी की हो, या कोई बहुत बड़ी विपदा आ चुकी हो, बहुत बड़ी बीमारी से सामना हो रहा हो, तब भी आपकी जन्म कुंडली आपको सही राह दिखा सकती है। लेकिन उसके लिए विश्लेषण की आवश्यकता होगी। उसके लिए स्क्रीन पर जो नंबर दिए हुए हैं उस पर संपर्क स्थापित करना है, अपॉइंटमेंट फिक्स करना है। फिर आप और मैं आपकी जन्म कुंडली पर, आपकी समस्याओं पर, आपकी जिज्ञासाओं पर, आपके प्रश्नों पर बात करेंगे और ढूंढ करके निकालेंगे सरल और विशेष उपाय। मैं कामना करता हूं कि आप स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें और सुरक्षित रहें। अपना और अपने परिवार का बहुत बहुत ख्याल रखें। आप सभी को मेरा नमस्कार, बहुत बहुत शुभकामनाएं। ईश्वर आपकी रक्षा करे। धन्यवाद।